सबसे पहले तो सॉरी, पिछले एक हफ्ते से मैं वीडियो नहीं डाल पाया, सेलिब्रेशंस में बिजी था। जो लोग मुझे इंस्टा पे फॉलो कर रहे हैं उन्हें पता होगा कि किस चीज की सेलिब्रेशन चल रही थी, तो जिसे जिसे पता है अभी नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को पीपीआर आ चुकी है, जिसकी वजह से अब वो कनाडा ट्रैवल करने वाले हैं। बट canada travel Restrictions की वजह से सबसे पहले तो उन्हें तीन दिन के लिए होटल बुक करना होगा, जो कि मैंडेटरी है। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करें कि होटल के प्राइसेस क्या हैं, कैसे आपको बुक करना है, क्या आप अपने फ्रेंड के साथ शेयरिंग में रूम बुक कर सकते हो, क्या बिना होटल बुक किए आप कनाडा पहुंच सकते हो, क्या वहां पे जाके होटल बुक कर सकते हो या नहीं, इन सब के आंसर्स आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए, एक भी सेकंड स्किप मत करना। अगर स्किप करोगे तो आपको आधी अधूरी इंफॉर्मेशन ही मिलेगी। और वीडियो के एंड में स्टिल अगर आपका कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज करके पूछ सकते हैं। मेरी Instagram आईडी है Aesthetic_rj।
तो जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि कैसे मैंने होटल वालों को डायरेक्ट कॉल करके रूम बुक करवाने की कोशिश की थी, बट उन्होंने मना कर दिया था। तो यही बात अब कनाडा ने वेबसाइट पे भी लिख दी है कि आप डायरेक्ट होटल को कॉल करके रूम बुक नहीं करवा सकते। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि इस नंबर पे ही आपको कॉल करके बुक करवाना होगा, बट उस टाइम मेरी कॉल नहीं लग रही थी, वेटिंग टाइम बहुत ज़्यादा आ रहा था। तो मैंने आप सबको बोल दिया था कि आप भी ट्राई करो, जैसे ही किसी का बुक होता है तो हमारे साथ शेयर करना। दो तीन लोगों ने होटल बुक करवाया था जिनका एक्सपीरियंस मैंने अपने Instagram स्टोरी पर शेयर किया था। नंबर्स अब अपडेट कर दिए गए हैं, पहले सिर्फ एक ही नंबर था, अब अलग-अलग नंबर दे दिए गए हैं। कनाडा से अगर किसी फ्रेंड से कॉल करवा के रूम बुक करवाना चाहते हो तो अलग नंबर है जो स्क्रीन पर आप देख सकते हो, जो कि मैं खुद रेकमेंड करूंगा कि आपका फ्रेंड जो कनाडा में रह रहा है उसी को रिक्वेस्ट करके बोलिए कि आपके लिए रूम बुक करवा दे, क्योंकि नहीं तो आपको अपने फ़ोन में आईएसडी डलवानी होगी। और एक और बात, आउटसाइड कनाडा पूरे वर्ल्ड से लोग कॉल कर रहे होंगे, जिसकी वजह से वेटिंग टाइम बहुत ज़्यादा आएगा और आपको चार पाँच घंटे तक भी वेट करना पड़ सकता है। कनाडा से अगर आप बुक करवाते हो तो आपकी कॉल एक दो घंटे में लग जाएगी। फिर भी अगर आप इंडिया से बुक करवाना चाहते हो तो उसके लिए अलग नंबर दिया गया है जो सबसे नीचे है। इस नंबर पे आप इंडिया के शाम साढ़े छः बजे से लेकर सुबह साढ़े नौ के बीच में कॉल कर सकते हो। बहुत सारे लोगों को होटल प्राइसेस पे डाउट है कि क्या हमें फुल टू थाउजेंड डॉलर ही पे करना होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। टू थाउजेंड डॉलर सिर्फ उन होटल्स का खर्चा आ जाएगा जो बहुत ज़्यादा हाई फाई हैं, बहुत ज़्यादा डीलक्स हैं। तो बुक करने से पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि इन होटल्स के प्राइसेस क्या हैं। होटल के प्राइसेस कैसे पता करने हैं, बड़ा सिंपल है। जिस भी प्रोविंस में आप जा रहे हो वहाँ की Government अप्रूव्ड होटल की लिस्ट में से आपको होटल का नाम कॉपी करके गूगल कर देना है। देन उसकी वेबसाइट पे जाके आप देख पाओगे कि एक दिन के लिए रूम का किराया कितना है। सभी होटल को करो, बहुत ज़्यादा नहीं है, हार्डली पंद्रह बीस मिनट लगेंगे। तो फिर सभी का प्राइस कंपेयर करो, देन जो भी सस्ता मिले उस होटल को कॉल करो। कॉलिंग नंबर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वो आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। एक दो मिनट में आपकी कॉल लग जाएगी। देन आप उनसे कंफर्म कर लो कि मैं कनाडा आ रहा हूँ इस डेट को, तो मुझे क्वारंटीन के लिए तीन दिन के लिए होटल बुक करना है टोटल कितना खर्चा आएगा अगर मैं आपके होटल को बुक करता हूं तो, वो सब आपको अच्छे से बता देंगे। एक average hotel price list province wise आपके स्क्रीन पर सामने है। प्राइस कंफर्म करके लगा लो कॉल उस नंबर पे जो Canada आईआरसीसी की वेबसाइट पे दिया हुआ है। अब कॉल करने के बाद आपको वेट करनी होगी कॉल लगने तक। कॉल लगने के बाद आपको अपना नाम, डेट ऑफ birth, gender, किस सिटी में किस डेट को आप आ रहे हो, आपका email address और पेमेंट इन्फॉर्मेशन देनी होगी। और पेमेंट आप सिर्फ और सिर्फ क्रेडिट कार्ड के थ्रू ही कर सकते हो, तो आपके पास क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। मेरे स्टूडेंट ने फेयरफील्ड होटल टोरंटो एयरपोर्ट पे बुक किया है, उसका टोटल खर्चा आया 980 डॉलर। और एक और स्टूडेंट ने फेयरफील्ड में ही 8 मार्च से 11 मार्च तक बुक किया है, उसका टोटल खर्चा आया एक हज़ार सत्तर डॉलर। कंफर्मेशन पीडीएफ आपके स्क्रीन के सामने है। तो that's it for today's video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए जो अभी होटल बुकिंग करवा रहे हैं।
सी, किसी वजह से अगर आप इंडिया से होटल बुक नहीं करवा पाते हो, स्टिल आप Canada में एंटर कर पाएंगे, बट वहां जाके आपको होटल बुक करवाना होगा और साथ में पेनल्टी भी भरनी होगी। जुर्माना कितना लगेगा वो यहाँ पे बताया नहीं गया है। तो it is advisable कि आप फ्लाइट में बैठने से पहले ही अपनी होटल बुकिंग करवा लो। और हाँ, अगर आप और आपका रिलेटिव या आपका कोई फ्रेंड एक ही प्लेन में ट्रेवल कर रहे हो तो आप एक ही रूम लेके उसे शेयर भी कर सकते हो, जिससे आपके रूम का रेंट बढ़ जाएगा। तो जब भी आप होटल बुक करोगे, दो पर्सन वाला रूम बुक करना। और जब आप कॉल पे होटल बुक करवा रहे होंगे, आपको अपनी और अपने फ्रेंड की दोनों की डिटेल देनी होगी। माइंड it, आप दोनों सेम फ्लाइट से ट्रेवल कर रहे हो। अगर आप डिफरेंट डिफरेंट फ्लाइट पे ट्रेवल कर रहे हो तो आप शेयरिंग में रूम नहीं बुक करवा सकते। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, इंफॉर्मेटिव लगी तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए जो लोग अभी होटल बुक करवा रहे हैं, ताकि उन्हें भी कोई दिक्कत ना आए।